living room ये घर का वो पार्ट होता है जिसके अट्रैक्शन से ये पता चल जाता है कि हमारा पूरा घर कितना सुंदर होगा। वो लाइन तो कभी ना कभी आपने सुनी ही होगी, first impression is the last impression. अगर आपके घर में एंटर होते ही आपके रिलेटिव अट्रैक्ट हो जाएं और आपकी चॉइस की तारीफ कर दें तो आपकी मेहनत पूरी हो जाती है। आज इस वीडियो में बात करेंगे कैसे आप अपने बजट के अकॉर्डिंग अपने living room को लग्जरी लुक दे सकते हो। स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी दूंगा ताकि आप अपने living room को लग्जरी लुक दे सको। बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमको सपोर्ट जरूर करें। living room हमारा ऐसा होना चाहिए जिसमें स्पेस हो और living room में बैठने के बाद रिलैक्स फील हो। सबसे पहले बात करते हैं फ्लोरिंग के टाइल्स की। स्मॉल टाइल्स और दो बाय दो के टाइल्स का अब ट्रेंड नहीं है, इनको करो बाय बाय। अब ट्रेंड है बिग साइज के टाइल्स का। सबसे पहली बात, फ्लोरिंग में जितने कम जॉइंट होंगे उतनी ही अच्छी हमारी फ्लोरिंग होगी living room की। टाइल्स लो आप पेपर जॉइंट वाले। अब कुछ लोग सोचेंगे ये पेपर जॉइंट वाले टाइल्स क्या होते हैं। पेपर जॉइंट का मतलब होता है आपके दो टाइल्स का जॉइंट का गैप बिल्कुल भी नजर नहीं आता है और आपके फ्लोर बहुत शानदार लगता है। लाइट कलर के टाइल्स लो हमेशा। लाइट कलर में फायदा यह है कि आपको उसका मेंटेनेंस कम करना होता है और लुक वाइज भी शानदार लगते हैं, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हो। सेकंड पॉइंट है सीलिंग। अपने living room में कौन सी सीलिंग कराएं? पीवीसी और जिप्सम फॉल सीलिंग कभी भी नहीं करानी चाहिए। पीवीसी में आपके जॉइंट नजर आते हैं और जिप्सम के दो बोर्ड का जॉइंट कभी भी क्रैक हो जाता है और वो क्रैक रिपेयर कराने के बाद बार बार वो क्रैक नजर आता ही है। दो बेस्ट ऑप्शन मैं आपको बताऊंगा। सेकंड वाला ऑप्शन मेरा फेवरेट भी है और सस्ता भी पड़ेगा आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन से। फर्स्ट ऑप्शन है पीओपी फॉल सीलिंग। अगर सबसे अच्छी फिनिशिंग किसी सीलिंग में आती है तो वो पीओपी फॉल सीलिंग ही है, पर ज्यादा डिजाइन या कोप के चक्कर में ना पड़ो। एक तो देखने में ओवर लगती है, दूसरा छिपकली कीड़े मकोड़े कोप में अपना घर बना लेते हैं और कोप को और जितनी भी डिजाइन होती है सीलिंग को उसको क्लीन करना बहुत मुश्किल है। तो बेस्ट है कि आप सिंपल वाली फॉल सीलिंग कराओ पीओपी की। सेकंड ऑप्शन है आपका प्रोफाइल लाइट। प्रोफाइल लाइट कैसे लगती है? ये प्रोफाइल लाइट होती है जो बिना फॉल सीलिंग के लगती है। इसको लगाने के बाद आपकी सीलिंग बहुत ज्यादा खूबसूरत हो जाती है और बहुत ज्यादा ट्रेंड में भी है ये। इसको लगाने के लिए आपको करना क्या है, आपको सिंपली एक एक्सपीरियंस इलेक्ट्रिशियन को हायर करना है, उसको डिजाइन दिखाना है कि हमको ऐसा डिजाइन चाहिए, वो आपको आराम से करके दे देगा। इसको इंस्टॉल करने का तरीका यह है कि आपका जो भी लाइट होगी यानी प्रोफाइल लाइट होगी उसके अनुसार आपके लेंटर में झिर्री कटेगी और डिजाइन के अनुसार वो इसको इंस्टॉल कर देगा। इसको लगाने के बाद आपके living room का एरिया बहुत ज्यादा सुंदर लगेगा, देखने में बहुत ज्यादा सुंदर लगती है, जैसे कि आप वीडियो में देख ही रहे होंगे। अब बात करते हैं पेंट की, यानी अपने living room में हमें कौन से कलर के पेंट कराने चाहिए। दो दीवार एक कलर की और दो दीवार एक कलर की या तीन दीवार एक कलर की और एक दीवार अलग कलर की, इन सब चक्करों में ना पड़ो। पूरे living room में एक कलर की वॉल ही दो और लाइट कलर की दो। आपको व्हाइट कलर में ही पंद्रह बीस ऑप्शन मिल जाएंगे। लाइट ग्रे हो गया हमारा, क्रीम हो गया, आइवरी हो गया, लाइट क्रीम हो गया और आपका लाइट ग्रे हो गया। और वॉल पे जो आप पुट्टी करा रहे हो उसमें डबक नहीं होनी चाहिए, वरना लाइट ऑन करने के बाद पूरी दीवार बेकार लगती है। फिर चाहे कितना भी अच्छा आप पेंट करा लो अपने living room में, पर आप अपने living room के एक वॉल यानी कि living room के कॉर्नर वाली जो वॉल होती है उस पर आप वॉल ग्रूविंग करा सकते हो। वो मैं आगे बताऊंगा इस वीडियो में। अगर मैंने आपको बता दिया अभी तो शायद आप कंफ्यूज हो जाओ। नेक्स्ट है हमारा living room में कर्टन। ज्यादातर लोग विंडो और डोर के ऊपर से ही कर्टन स्टार्ट करा देते हैं, जो कि बिल्कुल भी गलत है। आपको सीलिंग से ही स्टार्ट कराने हैं कर्टन्स और फ्लोर के एक इंच तक यानी कि फ्लोर से एक इंच तक हमारे कर्टन ऊपर आने चाहिए। जब आप सीलिंग कराओ तो जिससे भी आप सीलिंग करा रहे हो तो उनको लाके दे दो कर्टन की रैक्स, वो इंस्टॉल कर देंगे और फॉल सीलिंग करने में इस ये रैक्स आपके नजर भी नहीं आएंगे। अगर आपके living room में बड़ी विंडो है तो आप दो कलर के कर्टन्स लगाओ। नेक्स्ट है हमारा living room का सोफा हमें कैसे लेना चाहिए, कौन सा लेना चाहिए। एल शेप वाला सोफा और राउंड कॉर्नर वाला जो सोफे आते हैं उनको कभी भी नहीं लेना है आपको। आपको लेना है थ्री प्लस टू सोफा। देखने में भी अच्छा लगता है और सोफे के जो कॉर्नर होता है उसमें आपको करने के लिए बहुत कुछ मिल जाता है। जैसे कि मैंने आपको वीडियो में पहले ही बताया था कि वॉल के कॉर्नर पे आप ग्रूविंग करा सकते हो। जैसे कि आप सोफा है आपका कॉर्नर का, वहां पे आप वॉल ग्रूमिंग कराओ, उसके बाद आपका कॉर्नर देखने में बहुत शानदार लगता है। जो हमारा खाली कॉर्नर होता है वहां पे आप बहुत चीजें लगा सकते हो, यानी बहुत चीजों से आप उसको डेकोरेट कर सकते हो। जैसे कि हमारा एंड टेबल हो गया, एंड टेबल भी वहां पे आप यूज कर सकते हो, या फिर स्टैंड वाली लाइट्स होती हैं आप उनको भी यूज कर सकते हो, या फिर आपकी बुक सेल्फ होती हैं यानी बुक्स की जो सेल्फ होती हैं उनको भी आप लगा के आप डेकोरेट कर सकते हो, या फिर आप वहां पे नेचुरल प्लांट भी लगा सकते हो। एक नेचुरल प्लांट हमारे living room में जरूर होना चाहिए, इससे बहुत ज्यादा फायदे हैं। एक तो दिखने में बहुत शानदार लगता है, दूसरा आपका रियल फील होता है, बिल्कुल नेचुरल लगता है और देखने में भी अच्छा लगता है। नेक्स्ट है हमारा सोफा मिडिल टेबल, जिसको हम Coffee Table भी बोलते हैं। मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेबल के कुछ लिंक दे दूंगा, आप वहां से भी परचेज कर सकते हो। टेबल ऐसा हो जब हमारे गेस्ट आए तो उसको पूरा ओपन कर लें, बाकी वो अपने स्मॉल शेप में रहे। जितना अच्छा आपका सोफे का टेबल होगा सेंटर वाला, उतना ही अट्रैक्शन आएगा, जिसको हम सेंटर ऑफ अट्रैक्शन भी कहते हैं। और आप सेंटर टेबल यानी सोफे की जो सेंटर टेबल होती है उस पर कुछ डेकोरेशन आइटम रख सकते हो छोटे छोटे, पर उस टेबल को भर ना दें, एक दो चीज ही रखें, ज्यादा उसमें चीजें ना रखें। नेक्स्ट आता है हमारा कालीन। कालीन होना हमारे living room में बहुत जरूरी है, उसका हमारा living room की डेकोरेशन पे बहुत ज्यादा असर पड़ता है और उसी से हमारा living room बहुत शानदार लगता है। आप अपने रूम के अकॉर्डिंग यानी living room के अकॉर्डिंग, सोफा साइज के अकॉर्डिंग इसको परचेज कर सकते हो। बट जब इसको आप परचेज करो, एक बात का ध्यान ज़रूर देना चाहिए, इसकी थिकनेस पे, इसकी थिकनेस मोटी होनी चाहिए। आपने बहुत सी जगह देखा होगा पतली वाली मैट देखने में अच्छी बिल्कुल भी नहीं लगती है। आपने देखा होगा कुछ लोग उसी को अपने यहाँ लगा लेते हैं, वो देखने में अच्छी नहीं लगती है और पैरों में बार बार जब हम उसके ऊपर किससे चलते हैं या आसपास से चलते हैं तो अपने पैरों में ज़रूर आती है। इसलिए बेस्ट है कि अच्छी क्वालिटी यानी अच्छी थिकनेस की आप लो, उससे आपका बहुत फ़ायदा है। एक तो उसकी लाइफ बहुत अच्छी होगी और वो देखने में भी अच्छी होगी। अब बात करते हैं living room की सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट की, और वो है फोकस वॉल। जितनी अच्छी फोकस वॉल होगी हमारी, उतना ही अच्छा हमारा living room लगेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि हम अपनी फोकस वॉल को पूरी तरीके से हर चीज़ से भर दें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ना ही आपको छोटे छोटे जो आर्ट आती हैं उनको लगाना है, ये देखने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। आपको करना क्या है, आप लो एक बिग साइज का आर्ट। अब आपको आर्ट लेना कैसे है, बहुत सिंपल है, मैं आपको बताता हूँ। आपने जो भी अपने living room की दीवारों पर सीलिंग पे कलर करवाया है उससे मैच करता हुआ आपको बिग साइज का आर्ट लेना है। एक बात का ध्यान और भी दें, जब आप आर्ट लगवा रहे हो अपनी फोकस वॉल पे, उस पे फोकस लाइट ज़रूर दो। फोकस लाइट के बहुत फायदे हैं। जब भी आप फोकस लाइट ऑन करोगे तो उस आर्ट की खूबसूरती और बढ़ जाएगी और वो देखने में बहुत शानदार लगेगा। कुछ बिग साइज के वॉल आर्ट के लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाके आप वहां से भी परचेज करते हो अगर आपको पसंद आए तो। अब कुछ टिप्स, अगर आप नया घर बनवा रहे हो तो living room में ध्यान दो कि आपको बिग साइज की विंडो देनी है। आपको फ्लोर से दो से तीन फीट के बाद ही अपनी विंडो स्टार्ट कर देनी है और कम से कम विंडो की हाइट पाँच फीट की होनी चाहिए। अगर हम बात करें इसकी चौड़ाई की, आपकी विंडो की चौड़ाई कितनी होनी चाहिए वो डिपेंड करता है कि आपके रूम का साइज क्या है। जितना अच्छा सनलाइट मिलेगा living room में उतना ही अच्छा है। सेकंड, अगर बाथरूम के वॉल के living room में अगर आपकी वॉल अटैच है, यानी आपके बाथरूम की और आपके living room की एक ही वॉल है, तो ध्यान दें आपको बाथरूम की तरफ से और आपके living room की तरफ से दोनों साइड से उस वॉल को आपको वाटरप्रूफ कराना है। इस बात का ध्यान दें, वरना आपका कुछ दिन बाद उस living room में आपको सीलन देखने को जरूर मिलेगी। और वैसे भी मैं अपने हर वाटरप्रूफिंग वाली वीडियो में कहता हूं, अपने बाथरूम को वाटरप्रूफ जरूर कराना चाहिए। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर ओपन कर लें ताकि हमारी न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।